शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, NooraniKhabaren में आपका खैर मकदम है। नाज़रीन, कर्नाटक के HijabVivad में एक बहुत बड़ा अपडेट सामने आया है। जैसा कि आपको मालूम ही है कि कर्नाटक में HijabVivad का यह मुद्दा अब हाई कोर्ट में सुनवाई के दौरान तय किया जाएगा। हाई कोर्ट में लगातार दलीलें दी जा रही है कि किसी को भी हिजाब पहनने के लिए मजबूर करना संविधान के खिलाफ है। आपको बता दें कि इस पूरे मामले में अब तक आठ सुनवाइयां हो चुकी है, लेकिन फैसले पर अभी तक सस्पेंस बरकरार है। केस की सुनवाई भी तीन जजों की बेंच कर रही है। मंगलवार को सुनवाई के दौरान सरकार की ओर से पेश हुए एडवोकेट जनरल प्रभुलिंग नवदगी ने कहा कि मानव गरिमा में स्वतंत्रता शामिल है, जिसमें पहनने या ना पहनने का विकल्प भी है। एजी ने कोर्ट में कहा कि हिजाब के समर्थन में याचिका करने वालों में बड़ी संख्या में ऐसे लोग हैं जो महिला संगठनों का नेतृत्व करते हैं। ऐसे लोगों को महिलाओं की गरिमा का ध्यान रखना चाहिए। कोर्ट में यह दावा किया गया कि याचिकाकर्ता का दावा पूरी तरह से मुस्लिम महिलाओं को हिजाब पहनने के लिए मजबूर करना है। नाज़रीन, इस तरह की टिप्पणियां, इस तरह की दलीलें हाई कोर्ट में जारी हैं। इसी बीच हिजाब को पसंद करने वाली और हिजाब को अपनी शान मानने वाली ख्वातीनों को लेकर बहुत बड़ी अपडेट सामने आ रही है, जिसे सुनने के बाद यकीनन आप भी सुबहान अल्लाह कह उठेंगे। दरअसल नाज़रीन, कर्नाटक के मैसूर शहर के एक निजी कॉलेज ने शुक्रवार को अपना यूनिफॉर्म रूल रद्द कर दिया है, यानी कि मुस्लिम लड़कियों को हिजाब के साथ क्लासरूम में बैठने की इजाज़त दे दी गई है। इस तरह का फैसला करने वाला यह राज्य का पहला कॉलेज बन गया है। मैसूर के डीडीपीयू डीके श्रीनिवास मूर्ति ने बताया कि जुमे को चार छात्राओं ने बिना हिजाब के कक्षाओं में जाने से इनकार कर दिया और प्रदर्शन करने लगे। कुछ संगठनों ने उन्हें समर्थन दिया। मैंने आज कॉलेज का दौरा किया और सभी से बातचीत की। इस बीच कॉलेज ने यह ऐलान किया कि यूनिफॉर्म रूल को रद्द करने का फैसला ले लिया गया है। आपको बता दें कि कोडागू में मदिकेरी के field marshal K M Cariappa college के मुस्लिम लड़कियों ने कैंपस में यानी कि कॉलेज के अंदर प्रवेश करने से इनकार कर दिया था। उनका कहना है कि जब तक लड़कियों को हिजाब पहनकर अंदर जाने की इजाज़त नहीं दी जाती तब तक हम कैंपस में नहीं जाएंगे।
आपको बता दें कि दक्षिण कन्नड़ और उडुपी जिलों के छह से ज़्यादा कॉलेजों में लगातार मुस्लिम छात्राएं मुखालफत कर रही हैं और और हिजाब को खुद के लिए, अपने इल्म के लिए ज़रूरी बता रही हैं। कॉलेज की लड़कियों का कहना है कि वह इल्म भी हासिल करेंगी और हिजाब के साथ भी रहेंगी। नाज़रीन, ये बहुत बड़ी खबर है उन ख़वातीनों के लिए, उन islam पसंद शहजादियों के लिए जो हर हाल में हिजाब के साथ इल्म हासिल करना चाहती है और उन लोगों को मुँह तोड़ जवाब देना चाहती है जो कहते हैं कि अगर हिजाब पहनोगी तो इल्म से दूर रहोगी। नाज़रीन, इस पूरी खबर पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों, रिश्तेदारों, अपने मिलने वालों से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हिजाब के हक़ में मुखालफत कर रहे इस्लाम की शहजादियों को मोटिवेशन मिल सके। आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सभी को ज़्यादा से ज़्यादा नेक अमाल करने और राह रास्त पर चलने की तौफीक नसीब अता फरमाए। आमीन। खुदा हाफिज़।